नमस्कार दोस्तों, मैं राहुल एक बार फिर से आप सभी का हार्दिक अभिनंदन करता हूं। दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा रावण ने दिया था लक्ष्मण को ज्ञान। पर इससे पहले दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारा चैनल SUBSCRIBE नहीं किया है तो पहले कर लो दोस्तों, क्योंकि ये बिल्कुल निःशुल्क, बिल्कुल फ्री है। आइए दोस्तों जानते हैं इस रोचक रहस्य के बारे में। दोस्तों, श्री राम और रावण के बीच हुए अंतिम युद्ध के बाद रावण जब युद्ध भूमि पर मरण शैया पर पड़ा होता है, तब भगवान राम लक्ष्मण को समस्त वेदों के ज्ञाता महापंडित रावण से राजनीति और शक्ति का ज्ञान प्राप्त करने को कहते हैं। और तब रावण लक्ष्मण को ज्ञान देते हुए कहता है कि अच्छा कार्य में कभी विलंब नहीं करना चाहिए और अशुभ कार्य को मोहवश करना ही पड़े तो उसे जितना हो सके उतना टालने का प्रयास करना चाहिए। शक्ति और पराक्रम के मद में इतना अंधा नहीं हो जाना चाहिए कि हर शत्रु तुच्छ और निम्न लगने लगे। मुझे ब्रह्मा जी से वर मिला था कि वानर और मानव के अलावा कोई मुझे मार नहीं सकता, फिर भी मैं उन्हें तुच्छ और निम्न सम, निम्न समझकर अहम में लिप्त रहा, जिस कारण मेरा समूल विनाश हुआ। तीसरी और अंतिम बात रावण ने यह कही कि अपने जीवन के गूढ़ रहस्य स्वजन को भी नहीं बताना चाहिए, क्योंकि रिश्ते और नाते बदलते रहते हैं। जैसे कि विभीषण जब लंका में था तो मेरा हितेच्छु था, पर श्री राम की शरण में आने के बाद मेरे विनाश का माध्यम बना। दोस्तों, इसका सार यह निकलता है कि अपने गूढ़ रहस्य अपने तक ही रखे, शुभ कार्य में देरी नहीं करना चाहिए और गलत काम से परहेज करना चाहिए और किसी भी शत्रु को कमजोर नहीं समझना चाहिए। यह अमूल पाठ हर इंसान को अपने जीवन में उतारना चाहिए। दोस्तों, अगर आपको ये रोचक तथ्य अच्छे लगे हैं तो इसे लाइक और SUBSCRIBE जरूर करें। इसी के साथ मैं राहुल आपसे विदा लेता हूँ। नमस्कार, शुभ रात्रि।